तो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel quality guidance में। हरियाणा के विद्यार्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है जो HCS की तैयारी करते हैं। पिछले बहुत समय से डिमांड थी और इसमें बहुत लोगों का प्रयास है। हरियाणा का सिविल सर्विस का जो एग्ज़ाम है, इसमें जो CSAT का पेपर है वो क्वालिफाइंग कर दिया गया है। ये बहुत बड़ी न्यूज़ है, बहुत बड़ी खुशखबरी है हरियाणा के विद्यार्थियों के लिए जो कंपटीशन की तैयारी करते हैं, खासकर जो मानविकी विषयों से आते हैं या हिंदी मीडियम से आते हैं, उनके लिए CSAT एक समस्या बना हुआ था क्योंकि वो मैथ्स में इतना स्कोर नहीं कर पाते हैं। तो अब ये हरियाणा PCS का जो एग्ज़ाम है ये आपका UPSC pattern पे होगा, UPSC की तरह होगा। जैसे इसमें हरियाणा HCS में आपका फर्स्ट पेपर है जो GS का पेपर होता है, 100 क्वेश्चन ही होते हैं उसमें, 100 ही मार्क्स का ही पेपर है। और सेकंड पेपर है जो वो है CSAT का। सेकंड पेपर आपका CSAT का होता है, इसमें भी 100 क्वेश्चन होते हैं जो मैथ, रीजनिंग इन सब से जुड़े हुए होते हैं और ये भी 100 क्वेश्चन होते हैं और 100 ही मार्क्स का पेपर होता है। ये जो सेकंड वाला है ये अब क्वालिफाइंग हो गया है। इसमें आपको 33% मार्क्स आप चाहिए, 33%, 33% इसमें मार्क्स चाहिए। ये क्वालिफाइंग पेपर हो गया आपका। ये आपका क्वालिफाइंग होगा तभी आपका फर्स्ट पेपर चेक हो पाएगा। जो GS वाला पेपर है, फर्स्ट पेपर है, उसी के आधार पे आपकी मेरिट बनेगी। जैसे UPSC में आपकी मेरिट बनती है, ये उसी के आधार पे आपकी मेरिट बनेगी। तो GS का जो वैल्यू है पहले की तरह बढ़ गया है। जो मानविकी विषय हैं, हिंदी मीडियम के विद्यार्थी हैं जिनको CSAT से प्रॉब्लम थी, उनके लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है ये। अब बच्चे अच्छे से इसके लिए तैयारी कर पाएंगे। इसमें बहुत लोगों का प्रयास है, पिछले एक साल से इसके लिए प्रयास हो रहा था। पिछली बार जब वैकेंसी आई थी तभी से इसके लिए प्रयास हो रहा था। पिछली बार भी डिमांड उठाई गई थी, हालांकि खट्टर सरकार ने इस बार इसे मान लिया है। ये कैबिनेट का डिसीजन है और ये जो न्यूज़ है मैं आपको बता देता हूँ, ये प्रेस न्यूज़ है 6 जुलाई की। मुझे न्यूज़ बाद में पता चली, प्रेस रिलीज है चीफ मिनिस्टर ऑफिस हरियाणा से, इसमें ये न्यूज़ है। 33% आपका ये कर दिया गया है। और दूसरा है इसके जो HPSC के जितने भी एग्ज़ाम होंगे इनके लिए रूल 5 में चेंज किया गया। उसके लिए जो आपकी एज रिलैक्सेशन है वो 42 साल तक कर दी गई है। एज जो है वो जो 35 साल तक थी, हालांकि इसमें जो एज का है HCS की जो पिछली बार वैकेंसी निकली थी उसमें 42 साल ही थी, और वैकेंसी के लिए जो है वो 42 साल एज इसमें कर दी गई है। और आप अच्छे से तैयारी करें। मैंने अपने YouTube channel पे इसके लिए कौन कौन सी बुक आपको पढ़नी है, शुरुआत आपको कैसे करनी है नए विद्यार्थियों के लिए, और जो पहले से पढ़ रहे हैं रेफरेंस बुक भी मैंने उसके लिए बता रखी है। प्रीवियस ईयर के पेपर भी डाले हुए हैं, जो इस बार पेपर हुए तो वो भी मैं डाल दूंगा। लॉकडाउन की वजह से ये काम डिले हो पाया है। अभी आपको जल्दी ही इसके लिए वीडियो मिल जाएंगी तैयारी करने के लिए भी, और प्रीवियस ईयर के सब पेपर भी मिल जाएंगे, और ऑनलाइन क्लासेस भी शुरू होंगे हमारे यूट्यूब चैनल पे जल्दी ही। देखने और सुनने के लिए धन्यवाद। आपको जो भी क्वेश्चन अगर आपके मन में हो, पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। देखने सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।